नमस्ते छात्रों, आज हम इस वीडियो में गुप्तों का प्रांतीय शासन व्यवस्था, गुप्तों की प्रांतीय शासन व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले और आप एग्जाम की अच्छे से तैयारी कर सकें। तो हम जो भी वीडियो बना रहे हैं वो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होते हैं। अतः इतिहास विषय की तैयारी आप हमारे YouTube channel IndiaOldDays पे अच्छे से अच्छे कर सकते हैं। और यदि हमारे वीडियो में कोई कमी गलती आपको लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, हम सुधार करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो गुप्तों के बारे में हमने पहले भी काफ़ी वीडियो बनाए हैं, गुप्तों के महत्वपूर्ण तथ्य, गुप्तों के बारे में महत्वपूर्ण तथ्य और गुप्तों की शासन व्यवस्था के बारे में, और जैसे आपका तीनों विश्वविद्यालय हैं जो नालंदा, तक्षशिला, विक्रमशिला, इन सब के बारे में हमने आपको अच्छे से पढ़ाया है। तो आप प्लेलिस्ट में जाके और इन वीडियोज़ को अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं गुप्तों का प्रांतीय शासन कैसा था। प्रशासन की सुविधा के लिए विशाल गुप्त साम्राज्य अनेक प्रांतों में विभाजित किया गया था। प्रांत को देश अथवा देश, अवनी अथवा भुक्ति कहा जाता था। तो गुप्त शासन के प्रमुख प्रांत देखिएगा कौन कौन से थे। तो एक क्वेश्चन तो पक्का पूछ ही लेते हैं किसी भी एग्जाम में कि प्रांत को क्या कहा जाता था। प्रांत को वैसे देखें तो जो सबसे महत्वपूर्ण शब्द है प्रांत के लिए वो था भुक्ति, ठीक है। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं भुक्ति किसे कहा गया है, वो है आपके प्रांत, गुप्त काल के प्रांत, ठीक है। तो गुप्त काल के प्रांतों को देश, अवनी अथवा भुक्ति भी कहा जाता था। और गुप्त काल के प्रमुख प्रांत कौन कौन से वो देखिएगा, सुराष्ट्र, पश्चिमी पश्चिमी मालवा जिसे अवंती कहा गया है, पूर्वी मालवा, एरण, तीरभुक्ति, पुण्ड्रवर्धन और मगध, ये प्रांत थे गुप्त काल में। भुक्ति के शासक को उपरिक कहा जाता था। तो भुक्ति अर्थात प्रांत का जो शासक होता था उसको उपरिक कहा जाता था, जिसकी नियुक्ति सम्राट द्वारा की जाती थी तथा वह सम्राट के प्रति उत्तरदायी होता था। सीमांत प्रदेशों के शासक गोप्ता कहलाते थे, ठीक है, जिनकी नियुक्ति सम्राट पर्याप्त सोच विचार कर करते थे। उपरी के पद पर प्रायः राजकुमार अपना राजकुल से संबंधित व्यक्तियों की ही नियुक्ति की जाती थी। ऊपरी के पद पर प्रायः राजकुमार अथवा राजकुल से संबंधित व्यक्तियों की ही नियुक्ति की जाती थी, ठीक है। परंतु कभी-कभी अन्य योग्य व्यक्तियों को भी यह पद प्रदान कर दिया जाता था, ठीक है।
चंद्रगुप्त द्वितीय का छोटा पुत्र गोविंदगुप्त तीरभुक्ति का तथा कुमारगुप्त प्रथम का पुत्र घटोत्कचगुप्त पूर्वी मालवा का राज्यपाल था। कुमारगुप्त के समय में उत्तरी बंगाल में पुण्ड्रवर्धन नामक प्रांत गुप्त साम्राज्य के अंतर्गत था, जहाँ का शासक चिरादत्त था। स्कंदगुप्त के समय में पर्णदत्त उसके साम्राज्य के पश्चिमी प्रदेश सुराष्ट्र का राज्यपाल था। इसकी नियुक्ति प्राय पाँच वर्षों के लिए की जाती थी। ठीक है, तो ये तो आपका प्रांतीय व्यवस्था हुई। अब देखिएगा जिला तथा नगर का प्रशासन क्या था। भुक्ति का विभाजन अनेक जिलों में हुआ था, तो जो प्रांत होते थे उनका विभाजन वह अनेक जिलों में हुआ था। जिला को विषय भी कहा गया है, जैसे प्रांतों को भुक्ति कहा गया वैसे जिलों जो जिला होता था उसको विषय कहा जाता था। इसका प्रधान अधिकारी विषयपति होता था। विषयपति को कुमारामात्य भी कहा जाता था। ठीक है, विषयपति की नियुक्ति प्राय संबंधित प्रांत के उपरिक अर्थात राज्यपाल, तो उपरिक को तो राज्यपाल भी कहा जाता था और जो इसका विषय का विषयपति होता था इसको कुमारामात्य भी कहा जाता था। दो दो नाम है दोनों के, उपरिक राज्यपाल, विषयपति कुमारामात्य। ठीक है, तो जो कुमारामात्य होता था इसकी नियुक्ति उपरिक अर्थात राज्यपाल द्वारा की जाती थी। ठीक है, परंतु कभी-कभी स्वयं सम्राट ही उसकी नियुक्ति करता था। विषयपति का अपना कार्यालय होता था। कार्यालय के अभिलेखों को सुरक्षित रखने वाले अधिकारी को पुस्तपाल कहा जाता था। तो ये क्वेश्चन भी कई बार आ चुका है कि पुस्तपाल किसे कहा जाता था। तो कार्यालय के जो अभिलेख होते थे उनको सुरक्षित रखने वाले अधिकारी को पुस्तपाल कहा जाता था। विषयपति एक समिति की सहायता से जिले का शासन चलाता था, जिसमें निम्नलिखित सदस्य होते थे। देखिएगा कौन कौन से सदस्य होते थे। नगर श्रेष्ठी, जिसको नगर के महाजनों का प्रमुख, जो नगर के महाजनों का प्रमुख होता था नगर श्रेष्ठी। सार्थवाह है व्यवसायियों का प्रधान, प्रथम कुलिक प्रधान शिल्पी और प्रथम कायस्थ मुख्य लेखक। ठीक है, फरीदपुर ताम्रपत्र संख्या तीन में विषयपति के सदस्यों की संख्या बीस मिलती है। विषय समिति के सदस्य विषय महत्तर कहे जाते थे। ठीक है, तो विषय समिति के जो सदस्य होते थे वो विषय महत्तर कहे जाते थे। प्रमुख नगरों का प्रबंध नगरपालिकाएं चलाती थी। नगर का प्रधान अधिकारी पुरपाल कहा जाता था। तो नगर का जो प्रधान अधिकारी होता था वो क्या कहलाता था? पुरपाल। वह कुमारामात्य की श्रेणी का अधिकारी होता था। नगर प्रशासन में पुरपाल की सहायता करने के लिए भी एक समिति होती थी। जूनागढ लेख से पता चलता है कि गिरनार नगर का पुरपाल चक्रपालित था। ठीक है, जो सुराष्ट्र के राज्यपाल पर्णदत्त का पुत्र था, उसी ने वहां सुदर्शन झील के बांध का निर्माण का पुनर्निर्माण करवाया था। ठीक है, तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने गुप्तों के प्रांतीय शासन व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त की। वीडियो छोटा है, लेकिन एग्जाम की दृष्टि से एक एक लाइन इम्पोर्टेंट है, तो आप वीडियो को अच्छे से देखिएगा, आपको एग्जाम में बहुत सहयोग मिलेगा। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।